कॉरोना का माहौल है फिर भी लोग घुमने आ रहे हैं क्या लगते आपको क्यों आ रहे हैं इसे करण है कोई पब्लिक कोई आदमी चाहाम हो मीडेम फैमिली वह है फैमिली हो जो भी हो किता दिन घर बैठा रहेगा ठीक करोना को दो प्रकौफ है तो को मालूम है लेकिन याद मतलब की बात है कि गवर्मेंट भी तो कुछ कर नहीं रहे है तो बहुत कार इसमें है पॉब्लिक छे महिना साथ महिना एक तो पहले काम सब आदमी बैठा हुआ है और घर हो गया मेंटल डिश्टर हो गया है अब खुर देख रहे है कि पिछला दो महिना में स्वाइट कर र मेंटली टेंशन है इसलिए पॉब्लिक स्वाइट कर रहा है ऐसा कुछ नहीं है आध्यों रोजगार नहीं है जिसको अपनी बाद में काम करता है उसको निकाल दिया जा रहा है हमी माली हमी हमी है एक हमी कमी चला रहे है अगर हमी को लौस अगर होगा तबने वर्माउट कर अब गूमने वाची नहीं है पॉब्लिक घूम रहा है हम लोग हमेशा पत्रातू को एक ऐसा जगा माने है आनि कि शांती के लिए लोग यहां पर राते हैं जारकौन को बदनाम करने के नक्षली लाका में है इस नोट टफ थिंग यहां पर हम लोग आई वैं दिस इस इस मा हुआ हूं और मैं 25-26 स्टेट में घूम चुका मैंने जौब के सिलसले में यहां आए फर्स्टाइम लाइफ में माई एज थर्टी यह लेकिन यहां पर आने के बाद मुझे लगा कि गौर्मेंट का कुछ है ही नहीं यहां का लोकल पबलिक ही कर रहे हैं तो देर नो और होता हूं कि यहां पर हमारे घर में है कुछ निव जैंड एबरीटिंग कोई मीडिया भाइबंदू के लिए बिकोई यहां पर जारखन में कोई रिपोर्ट नहीं है कोई हैल्फ नहीं करने वाला और कोई चनी करता है है मन जी अपने पापा के करार रहें टेस्ट आप उसक कुछ नहीं होता सर आपके पास तीन करोड़ रांची में जनता है उसको कराईए सर क्या लगता है सरकार यह प्रेटन अस्तल को और भी विक्सित करने के लिए नाइक कहां सकते वह अपने घर को परिया तक अपने पापा कर टेस्ट कर रहें यहां तीन करोड़ जनता है रां अब यही काम कर रहें मतलब क्या हम लोग क्या कर रहें अब तो लगता है कि भोट देने के लिए घर से जाने नहीं पड़ेगा आज हमारे देश की यह हालत है कि जो हम लोगों ने चुनाओं के वक्त देखते हैं कि गरामी लाखा में 80 परसेंट भोटिंग होती है और सहरी इलाखा के लोग पढ़े लिखे होते हैं लेकिन वहां के भोटी 22 परसेंट 23 परसेंट होती है क्यों होती है विकाज देरा नोबडी टुटे लेनी वन हां मैं रगवर्दाश जी को कहना चाहता हूं कि उन्होंने गौवर्मेंट बनाई अच्छे बनाई उस समें एक अपात्काल आ गया हमारे देर हमारे राज्ये में जारगन सरकार के लिए आखिर कौन देगा इन सब सवालों का जारव चुनाव मावल है नितीज जी वहां पे हैं और जदियों और भाजपा गर्वन्द सरकार है वहां पे है लेकिन एक करोना का मार पब्लिक जेल रहा है प्लस बाढ़ का आप देखी रहें पब्लिक देख रहा है जो मुख्य मंत्री वहां के है नितीज जी जो 58 घर से निकले नहीं बाहर कहीं तो जंदा क्या देख रहे हैं वह जंदा क्या देख रहे हैं जंदा क्या समझ रहे हैं क्या पब्लिक क्या है क्या है क्या लगते आपको इस बार वहां का चुनावी माहौल कैसा रहेगा चुनावी माहल तो उसमें बहुत बढ़िया रहेगा इस बा नहीं रहेंगे लिए बीजेपी वहां पर आने वाला है पुन बहुमत में पुन बहुमत में आएगा उनको संदफ्चक बनाएगा जैसे आपे हम लोग के सीभू जी है आउ रहेंगे बास बास इसे बिहार में एक भाजपा छोड़ के कोई और पाटी है नहीं आज एडिये फ सब्सक्राइब कोश्राइब को था मीदुश्यार के लोगोने प्र boxer के साहे का में जाता है वाना जाना की में आप प्रेस के माध्यां से कहना चाहता घर कि इस राजे को मैं काना चाहूंगा कि इस राजे को जो । बिहार में क्या हुआ इस यहां कर र02 में खेजरिवाल किया में की tomar government कि मैंने खुद मैंने खुद 2007 में इंजिनिरिंग अप्लीट किया हुआ और हमारे गर्म लॉंग फ्रॉम एनी टाइप आप फैमिली सर मैं यह माने नहीं मुखबंतर जी को कहना चाहता हुआ सब्सक्राइब करें महाराज के गवर्मेंट के जरिवाल जी हो या फिर हमारे देवंदर फटनेनी जी हो एनीबडी कोई भी हो हम लोग यह चाहते कि आप 20-30 साल के वर्ग के जो जार्खन के युवा हैं जो आए हुए यहां पर उनको हैल्फ करिए सब उनके लिए कुछ मेरे बहने निकलती है सड़क पर और रात को कुछ उनके सांथ गलत हो तो इनके लिए आप कुछ सुविधा दीजिए आप इनके लिए कुछ तरह से काम करतें कारी करतें यहां पर रोट सड़क पर घूंब कि सिंद्वी के हमारे देश के हर लोग जानते हैं लेकिन बट सर आइवां टो से यू डैट के प्लीज है एबरीबड़ी पुरे राज को मदद किजिए राज आपके साथ है आपको राज ने पूरी बहुमत से सरकार बनाने के सब्सक्राइब करें अपना करिये और आगे जो है अपने जमान लड़का-लोग उसे बागे बढ़े अपना अभी तक क्या उमीद साथ क्या उस पर खरा उतरे हैं मोदी जी नहीं नहीं अद्टा लिए जो देश के प्रतिर सोचता है हर पुब्लिक प्रतिर सोचता है मोदी यह है हमारे यहां का हाल जो लोग अपने युवां से ब्या कर रहे हैं आज आपने क्या बोला कि मतलब कि वाइं सेंटल गौर्मेंट क्या कर रही है स्टेट गौर्मेंट क्या करें मतलब यह तो हम कहना चाहेंगे कि जार्खन गौर्मेंट जब बनी आज से पांच महेना पहले आधर अफ साटाथ मेहना हो चुकि हमारे राज मातले यहां इसा करन से क्या अपने डव्लोप्मेंट किया क्या अपने किया क्छत ने क्या कुछ नंवी लाइफ में पर यह जी रहा है आज्ड करना पर सब्सक्राइं चल गौर्मेंट पर इसा निंए रहिए यहां पर मानेनी है हमारे राजे के मुख मंतरी हमान सोरेन जी जब सरकार यहां बना रहे थे उस वक्त बीजेपी देश के जो सबसे बड़ी पार्टी वह बेपक्ष में थी लेकिन उन्होंने कोई मदद नहीं किया जब हमन सोरेन जी की सरकार आई थी तो उस वक्त जब मीडिया में हम लोग भी देखे हमारे भाई बंदू आप लोग के जरिया हम लोग ने देखा यहां जारकन के जनता आप लोगों के बदोलोत है तो और मैं यह बोलना चाहूंगा प्रेस भाई लोग बंदू लोग के चल है कि यहां की जो सरकार है जारकन की हैमन सोरेन जी की सरकार हो या माननिये रगवर दास्दी की पूर्व में सरकार थी इसके पहले भी माननिये जो नरेंद मोधी और माननी है हमारे गरीह मंत्री जो राजनाइब एंव फॉर्गटिंगी इने कि अमिसाधी की सरकार में आज देश चल रही है हम यही चाहते हैं एक आम नागरिक है यू कैन फॉलो मी एन एनी टाइम मैं एक आम नागरिक हूं मैं यह कहना चाहता हूं कि यहां के लोगों को और य सरकार के थहत मिल सकती है हमको नेता नहीं है हम एक आम पबलीक है बट आई नो भ convey का शी जानता हों मैं हर सरकार को बोट करता हो मैं प्लों कि खिलाफ लोगों को उच्छुक करता हूं कि आप लोग करिये लेखिन मानने मैं 아म सिरकात जी का कहना चाहता हूं कि वो थोड़ा सा जिस वक्त सरकार बनाए उसी वक्त ये इस तरह का कोर्णा वाइरस आ गया जिस तरह से उन्होंने डेवलोप्मेंट नहीं कर पाया लेकिन हिमत नहीं हारना है मन सर यू आरे यंग बलड सर आई एम सपोर्ट यू तरह से लोगों ने अपने अपने राय दिया और उमीद है कि हमारी सरकार हम युवाओं की बात को सुनेगी और हम युवाओं को जरूर खोश करेगी देखते रहिए जेके न्यूज नेटवर्क कैमरामेन गौरव के साथ मैं रोहित पांडे